हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारा gender school and society के यूनिट फर्स्ट का fourth chapter, that is policy initiatives for gender equality and women empowerment in India. तो शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉलिसी इनिशिएटिव्स देखते हैं क्या है। Policy initiatives refers to the specific actions, measures और program taken by government और organisation to address a particular issue और to achieve a specific goal. क्या बोल रहा है कि सरकार के द्वारा तय, तय किए गए कुछ स्पेसिफिक जो एक्शंस होते हैं या कोई प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा चलाए जाते हैं जिनका मकसद होता है किसी इशू को सॉल्व करना या जो गोल है उसको अचीव करना। Policy initiatives often involves the development and implementation of new laws, regulations and programs और projects to address social, economic और environmental challenges. कि जो समाज में या आर्थिक रूप से या वातावरण के रूप में हमें क्या है कुछ चैलेंजेस जो फेस करने को आ रही हैं, उनके लिए जो सरकार है कुछ पॉलिसीज़ बनाती हैं जो क्या होती है कि न्यू लॉ क्या है इम्प्लीमेंट करना है या जो पहले लॉज थे उनमें अमेंडमेंट करके कुछ चेंज करके उनको मॉडिफाई करके दोबारा से इम्प्लीमेंट किया गया। These initiatives are intended to drive positive change, improve outcome and address the needs and aspiration, aspirations of individual communities or specific groups. क्या बोल रहे हैं कि जो इनिशिएटिव्स हैं इनका मोटिव होता है एक पॉजिटिव सकारात्मक चेंज लाना और जो नीड्स हैं एस्पिरेशंस हैं उनको क्या है फुलफिल करना। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है इसके बाद वुमेन empowerment. आप इसमें जेंडर इक्वालिटी भी ऐड कर सकते हो, मैंने पिछली वीडियो में उसके बारे में डिस्कस ऑलरेडी कर दिया है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, उसमें से आप जेंडर इक्वालिटी का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो इसमें ऐड ऑन कर सकते हो। तो वुमेन empowerment देखते हैं इसमें क्या है। It means empowering women by making them feel an equal part of society, by educating them, making them self sufficient, giving them equal roles in managing the society and important of all respecting them for their contribution. Basically इसमें बात क्या हो रही है कि समाज में उनको बराबरी का दर्जा दिया जाना चाहिए, उनका सम्मान होना चाहिए, उनके जो राइट्स हैं उनका हनन नहीं होना चाहिए, उनके अधिकारों का उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जानी चाहिए। उसके बाद है the motto of women empowerment is to ensure equality in society between male and female. जो वुमेन empowerment है इसका जो मोटो है, इसका जो एम है वो ये है कि समाज में जो आदमी और औरत है वो क्या है बराबर है, उनकी जो इक्वालिटी है उसको सुनिश्चित करने के लिए वुमेन empowerment लाई गई।
It ensures women rights and create society where men and women are equal and women are respected, valued and have equal access to education, employment, health care and leadership roles. Basically जो हमने पीछे पढ़ा उसी को घुमा के बात फिर से कही गई है कि इसमें क्या है कि समाज में औरतों को बराबरी का सम्मान, उनको उनके बराबर अधिकार दिए जाए, उनको वैल्यू किया जाए, उनके ओपिनियंस माने जाएं और उनको क्या है जो शिक्षा का अधिकार है वो भी उनको दिया जाए। उसके बाद है policy initiatives for women empowerment can take place in various forms including. कई तरीके से क्या है वुमेन empowerment हो सकती हैं। फर्स्ट है हमारे पास लेजिस्लेटिव इनिशिएटिव, जिसमें क्या है कोई लॉज नए आ सकते हैं या जो पुराने लॉज हैं उनमें अमेंडमेंट करके उनको दोबारा से अप्लाई किया जाए। उसके बाद है हमारा प्रोग्रामेटिक इनिशिएटिव, जिसमें क्या है प्रोग्राम्स चलाए जाएं या प्रोजेक्ट्स चलाए जाएं वुमेन empowerment के लिए। उसके बाद थर्ड है अवेयरनेस एंड एडवोकेसी इनिशिएटिव्स, जिसमें क्या है कैंपेन्स चलाई जाए, अवेयरनेस प्रोग्राम्स चलाए जाएं जिन जिनमें क्या है औरतों को जागरूक किया जाए उनके अधिकारों के लिए, उनकी जो मॉरल राइट्स हैं उनके लिए। उसके बाद है फंडिंग इनिशिएटिव्स, तो इसमें क्या है उनको फाइनेंशियली सपोर्ट करना या ऐसी स्कीम्स चलाना जिसमें क्या है वो उनको सरकार की तरफ से कुछ बेनिफिट्स दिया जाए या सरकार की तरफ से कुछ फाइनेंशियल हेल्प दी जाए। उसके बाद है नीड ऑफ वुमेन empowerment. तो बेसिकली हम पहले पढ़ चुके हैं need of equality, gender equality, या उसके बाद हमने इक्विटी और इक्वालिटी की नीड्स भी पढ़ी, तो उसी की नीड्स में से ये भी है needs of women empowerment, almost same ही है। तो मैं इसके सिर्फ आपको पॉइंट्स बताऊंगा, इलेबोरेट कर इलेबोरेट नहीं करूंगा, आप ऐसे समझ जाओगे क्योंकि पहले हमने ये ऑलरेडी पढ़ चुका पढ़ चुके हैं हम ये। फर्स्ट है हमारे पास recognising that womens are equally intelligent, कि ये समझना कि जो औरतें हैं वो भी क्या है आदमियों के बराबर इंटेलिजेंट होती हैं। सेकंड है ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ society, समाज के सम सर्वांगीण विकास के लिए। To get rid of poverty, जो गरीबी है उससे बचने के लिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है फॉर नेशनल डेवलपमेंट, अपने देश की जो क्या है विकास के लिए। टू प्रमोट इक्वालिटी, समानता को प्रमोट करने के लिए। टू रिड्यूस डोमेस्टिक वायलेंस और सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, कि जो फीमेल्स हैं उन अगर वो पढ़ी लिखी होंगी, वो सशक्त होंगी, एम्पावर होंगी, तो क्या है वो अपने राइट्स के लिए लड़ेंगी, उनके साथ कुछ इनजस्टिस हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगी, तो ये चीज़ें कम हो सकती हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, नेशन की सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी हमें वुमेन empowerment की ज़रूरत है। डेमोक्रेटिक वैल्यू की इनकलकेटेशन इनकलकेशन के लिए भी हमें क्या है वैल्यू वुमेन empowerment की ज़रूरत है। एक्सेस टू जस्टिस, न्याय पाने के लिए ज़रूरत है कि उनको पढ़ाया जाए, पढ़ेंगे तभी तो उनके, उन्हें उनके राइट्स के बारे में पता चलेगा। फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, वो डिपेंड नहीं होंगे किसी पे फाइनेंशियली सपोर्ट के लिए। उसके बाद है सोशल प्रोग्रेस, समाज का विकास होगा। तो इन India, इसके बाद हम पढ़ते हैं, in India several policy initiatives have been implemented to promote gender equality and women empowerment. Some key examples are, अभी हम इसमें से कुछ पॉलिसी इनिशिएटिव पढ़ेंगे जो जेंडर इक्वालिटी और वुमेन empowerment के लिए सरकार के द्वारा लागू किए गए। तो फर्स्ट है हमारा protection of women from domestic violence act 2005, second है the maternity benefit amendment act 2017, third है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, फोर्थ है the sexual the sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013, fifth है हमारा national rural livelihood mission N R L M, उसके बाद है prohibition of child marriage act, उसके बाद हमारा सेवन्थ है the right to education act 2009, उसके बाद हमारा एट्थ है महिला शक्ति केंद्र स्कीम, नाइन्थ है हमारा द प्रधानमंत्री मातृ मातृ वंदना योजना, उसके बाद हमारा टेंथ है वुमेन हेल्पलाइन स्कीम, उसके बाद इलेवेंथ है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ट्वेल्थ है सुकन्या समृद्धि योजना, थर्टीनथ है हमारा स्व स्वावलंबन प्रोग्राम। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला है हमारा protection of women from domestic violence act 2005। तो ये क्या है? This act provides legal protection and support to women who experience domestic violence. घरेलू हिंसा के प्रति क्या है, सरकार के द्वारा जो एक्ट पारित किया, जो लॉ लागू किए गए, उसमें से जो हमारा एक्ट 2005 है उसमें क्या है, जो जिन औरतों के साथ क्या है घरेलू हिंसा होती है तो हमारा लॉ क्या है उनको लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और उनके खिलाफ लीगल एक्शंस लिए जाते हैं जो क्या है औरतों के प्रति डोमेस्टिक वायलेंस करते हैं। उसके बाद है it aims to prevent domestic violence, domestic violence को रोकने के लिए ये प्रोटेक्शन आया। Provides emergency relief and facilitate access to justice for survivors, जिन्होंने इसको सर्वाइव किया उनके लिए क्या है न्याय लेकर आया ये प्रोटेक्शन एक्ट। उसके बाद हमारा सेकंड है the maternity benefit amendment act 2017। तो this act extended maternity leave for women to twenty six weeks and mandate employers to provide creche facilities, creche facilities. तो इसमें क्या है कि जो मैटरनिटी लीव थी उसको क्या इन्होंने एक्सटेंड कर दिया, ट्वेंटी सिक्स वीक की कर दी। जो मैटरनिटी लीव पहले कम पीरियड की थी अब उसका टाइम पीरियड बढ़ा दिया। और जो एम्प्लॉयर्स है जिनके पास वो काम करते हैं एज ए एम्प्लॉय, उनको क्या है ये मैंडेटरी कर दिया कि उनके पास क्रैच फैसिलिटी यानी कि शिशु गृह होना चाहिए जहाँ पर क्या है छोटे बच्चों को रखा जा सके। It aims to support working mother and ensure their well being during pregnancy and after child birth. जो ये हमारा एक्ट था, यह ये हमारा पॉलिसी इनिशिएटिव्स था, इसका मकसद था कि जो मदर है और जो उसका शिशु है, जो उसका चाइल्ड है, उन दोनों को क्या है सपोर्ट प्रोवाइड प्रोवाइड की जाए और उनकी वेलबींग का ध्यान रखा जाए। उसके बाद है Beti Bachao Beti Padhao, save the girl child, educate the girl child. तो this initiative focus on addressing gender based discrimination and promoting the girl child. जो ये हमारा इनिशिएटिव था, इसका मकसद था कि जो लड़कियों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, फिर चाहे वो बर्थ बेस्ड है या एजुकेशन को लेकर है, उस चीज़ को क्या है ख़त्म करना था। It aims to improve sex ratio, लिंग अनुपात को क्या है इम्प्रूव करना था। जो इसमें कमी आ रही थी कि लिंग अनुपात बढ़ रहा है, उस चीज़ को इक्वल करना था, बराबर लेके आना था कि जो लड़कियों की संख्या है वो लड़कों की संख्या के ऑलमोस्ट इक्वल चले, नेचुरली जैसा हो रहा है कि मतलब बाहरी तरीके से कोई भी किसी तरीके से, फॉर एग्जांपल जो भ्रूण हत्या हो जाती है या गर्भ में लड़कियों की हत्या हो जाती है, तो उन चीज़ों को रोकने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ policy I. And enhance their overall wellbeing, उनकी जो वेलबींग के लिए क्या है ये सरकार के द्वारा चलाया गया एक कदम था। उसके बाद हमारा फोर्थ है the sexual harassment of women at work place act 2013, 2013 में ये एक्ट पास हुआ। इसमें क्या था, this act mandates the prevention and redressal for sexual harassment at work place, कि जहाँ पे अगर लड़ औरतें काम कर रही है वहाँ पे उनके साथ किसी प्रकार की छेड़खानी होती है या हरासमेंट होती है तो क्या है उनके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा। और इसके लिए उन्होंने जो एम्प्लॉयर्स थे, मतलब जिनके अंडर वो काम करती थी, उनको क्या बोला कि उनकी एक इंटरनल कमेटीज़ होंगी जो क्या है ये कंप्लेंट्स को देखेंगी और जो पूरा इसके पीछे का रीज़न और इसके जांच करेंगी और जो कल्प्रिट होगा उसको सज़ा दी जाएगी। उसके बाद हमारा फिफ्थ है the national rural livelihood mission. इसमें क्या था, initiative aims to empower rural women by promoting their participation in self help groups, providing skill development training and enabling access to financial service. Basically इसमें क्या था, जैसे ग्राम पंचायत में कुछ पॉलिसीज़ आती हैं, कुछ ऐसी स्कीम्स आती हैं जिसमें क्या है औरतों के ग्रुप बनाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल महिला मंडल हो गई या कोई अदर ग्रुप जिसमें क्या है फाइनेंशियली वो एक दूसरे को हेल्प कर सके, या सरकार की तरफ से उनके लिए स्कीम्स आती हैं, उनको जैसे सिलाई कढ़ाई सिखाई जाती है, तो ये सारा क्या है उनको सशक्त करने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए। उसके बाद सिक्स्थ है the prohibition of child marriage act 2006। This act prohibits the child marriage and provide for the annulment of under age marriage. जो अंडर एज मैरिज होगी, जैसे अभी सरकार ने, गवर्नमेंट ने और हमारे कानून ने क्या है एक उम्र तय की है कि इस उम्र के से पहले क्या है जो शादी वो इनवैलिड होगी, तो ये एक्ट लेकर आया कि जो चाइल्ड मैरिज है उसको ख़त्म किया जाए, उसे बंद किया जाए। It aims to protect rights and wellbeing of young girls and prevent early marriage. जो बाल विवाह हो जाता था या जल्दी विवाह हो जाता था लड़कियों का कम एज में ही, उसको रोकने के लिए ये एक्ट पारित किया गया।
उसके बाद हमारा सेवन्थ है the right to education act 2009। तो ये क्या था हमारा free and compulsory education for all children between the age of six to fourteen. इसमें क्या है, जो लड़कियों की शिक्षा के लिए भी कदम उठाया गया कि लड़कियों को शिक्षित किया जाए, सभी को क्या है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जाए विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, ना वो जेंडर बेस्ड होना चाहिए ना कास्ट बेस्ड होना चाहिए। Ensure gender equality by ensuring equal access to education, reducing dropouts rates. अभी free and compulsory education scheme I R T I two thousand nine, तो इसमें क्या था कि सभी को क्या है समान शिक्षा का अधिकार है और ये फ्री होगी और ये हमारी स्टेट्स की ड्यूटी होगी, हमारे स्कूल्स की ड्यूटी होगी कि सभी को क्या है शिक्षा प्रदान की जाए। उसके बाद हमारा एट्थ है महिला शक्ति केंद्र स्कीम। तो इस स्कीम के क्या अंडर क्या था, this scheme focus on empowering women of rural area by providing skill development programme, training and promoting gender awareness. तो इसमें वही है कि उनको स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करवाए जाएँ और उनकी क्या है जो जेंडर उनको खुद के बारे में पता चले, उनके क्या राइट्स हैं, वो क्या क्या जॉब कर सकती हैं या उनको कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ पहले प्रोवाइड नहीं की गई थी, उनके लिए सरकार ने कौन कौन सी स्कीम चलाई है। तो ये सारी अवेयरनेस देने के लिए महिला शक्ति केंद्र स्कीम आई। इसका जो एम था to enhance women leadership, to promote self reliance, कि वो खुद पे डिपेंडेंट, दो किसी पे डिपेंडेंट ना हो, वो क्या है इंडिपेंडेंट बने, and improving socio economic status, और जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है उसमें क्या है सुधार आए। उसके बाद नाइन्थ है हमारी प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। तो इसमें क्या है, this scheme provide financial assistance to pregnant and lactating women for their nutrition and health care needs. जो गर्भवती होती हैं या जिन्होंने डिलीवरी के बाद उनके लिए क्या है सरकार की तरफ से फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाती है। It aims to improve maternal and child health outcomes, उनकी जो सेहत है उसका ख्याल रखने के लिए ये स्कीम चलाई गई। Support women during critical stages of pregnancy and child birth, जो औरतें हैं उनके लिए गर्भावस्था में और आफ्टर the delivery उनको क्या है जो उनकी हेल्प करने के लिए ये स्कीम चलाई गई ताकि उनको सपोर्ट मिले सरकार की तरफ से और क्या है उनको फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया जाए। उसके बाद है women helpline scheme. Scheme this scheme aims to provide emergency assistance and support to women facing violence, harassment और एनी फॉर्म ऑफ अब्यूज़। तो सरकार की तरफ से हेल्पलाइन नंबर चलाए गए हैं, चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर है, वुमेन हेल्पलाइन नंबर है। तो ये हेल्पलाइन नंबर का क्या है कि अगर कहीं पे आपके साथ किसी तरीके का मिसबिहेव हो रहा है या वायलेंस हो रहा है तो आप क्या है कंप्लेंट कर सकते हैं, आपको सर जो वहाँ पे जिस हेल्पलाइन नंबर पे आपने कॉल की वहाँ से आपको कंप्लीट असिस्टेंस असिस्ट किया जाएगा। आपके लिए क्या है, इमीडिएट एक्शंस लिए जाएंगे। Aims to ensure immediate response and access to service की जो भी उस वक्त बनेगा उस तरीके से कदम उठाए जाएंगे। उसके बाद इलेवेंथ है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो इसमें क्या था कि जो रूरल एरियाज़ की जो औरतें थी उनको क्या है, लकड़ियाँ लेकर वो चूल्हे में जलाती थी, तो उनको एम्पावर करने के लिए गवर्नमेंट ने स्कीम चलाई प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जिसमें क्या है उनको एलपीजी सिलेंडर और गैस क्या है फ्री में दिए गए और उनको जो दो महीने तीन महीने के बाद उसके पैसे भी दिए जाते थे कि अगर वो ख़त्म हो जाए तो उसको रिफ़िल करने के लिए सरकार की तरफ से उनको फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाता था। उसके बाद हमारा ट्वेल्थ है सुकन्या समृद्धि योजना। तो ये सुकन्या समृद्धि योजना भी सरकार के द्वारा शुरू की गई for the welfare of girls child. इसमें क्या था कि जो पेरेंट्स हैं उनको मोटिवेट किया गया कि वो अपने जो लड़कियां हैं उनके लिए पैसे क्या है, उनके कोई बैंक खाता खुलवाएं, उसमें पैसे जमा करवाएं। बहुत ही कम अमाउंट में पैसे जमा करवाने थे ताकि इन फ्यूचर जब उन्होंने कोई पढ़ना हो आगे या एजुकेशन सेक्टर में हायर स्टडीज़ में जाना हो या उनकी मैरिज के जो एक्सपेंसेस है उसको उठाने के लिए बाद में वो हेल्पफुल हो। उसके बाद है स्वावलंबन प्रोग्राम। तो इसमें स्वावलंबन प्रोग्राम में क्या था, to provide training and skills to women to facilitate them to obtain employment और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। तो इसमें क्या था कि उनको खुद पे निर्भर किया जाता था कि वो क्या है सेल्फ डिपेंडेंट हो, किसी पे डिपेंड ना हो, वो क्या है इंडिपेंडेंट रहे। तो इसके लिए उनको स्किल्स और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चलाए गए ताकि वो क्या है उनके पास रोज़गार हो खुद का अपना। तो ये थे हमारे पॉलिसी इनिशिएटिव्स। तो आज हमने पढ़े पॉलिसी इनिशिएटिव्स की हमने डेफिनेशंस देखी, फिर हमने वुमेन empowerment की देखी, तो जेंडर इक्वलिटी की आप ऐड कर सकते हो। फिर हमने देखा कि किस किस तरीके से पॉलिसी इनिशिएटिव्स हो सकते हैं, फिर हमने उसकी नीड पढ़ी कि क्यों हमें वुमेन empowerment या जेंडर इक्वलिटी की नीड है। उसके बाद हमने पॉलिसी इनिशिएटिव्स पढ़े डिटेल्स में जेंडर इक्वलिटी और वुमेन empowerment के लिए। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.